तो वड़ा प्रदान मोदी आजे दिल्ले नात आला कटोरा स्टेडियम खाते पहुंची चुक्या चे कि जो आजे विध्यार्थियों साते परिक्षा पर चर्चा कर शे सभी अधिकारियों को भी स्वागत करता हूँ मित्रों परिक्षा पर चर्चा एक जन आंदोलन का रूप ले चुका है पिछले आठ नो सालों में मानन ये परदान मंत्री जी नाकेवल देश को संभाला है लेकिन देश में अनेग जन आंदोलन का भी जनक रहें वो सुच्छ भारत हो वो परिक्षा पर चर्चा हो या देश की नौजवानों के अंदर एक नईस पूर्ती उत्पन करने की बात हो परिक्षा पर चर्चा बिद्यार्थी अभी बाबक शिक्षक और समाज की जो प्रेसर रहती है जो चुनोती रहती है कौमल मती बच्चे के उपर उसको समझते हुए परधान मंतरी जी ने उस दूबीदा को हमारे बीच में आके समाधान देने के लिए कभी बाबक के नाते एक जुग द्रस्टा के नाते एक समाज सुधार के नाते आज हमारी बीच में उपस्तित है के अपने को खुद को विद्यार्थी बनाया अपने को अभीबाबक बनाया अपने को शिक्षक बनाया आज सही तरीके से हमारी संचालक ने कहा देश की प्रख्यात सिख्याबीत उन्होंने एक्जाम वारियर करके किताब लिखा है इस बार तो उसकी नई संस्क्रण भी आ 23 जानवरी को निताजी की जन्मत दिन के अबसर पे देश भर की स्कूल विद्यार्थियों ने उस पे चित्रांगन की एक कॉंपिटेशन में पाटिसिपेट किया मैं आप सभी को बधाई देता हूं एक्जाम वारियर के अंदर आपको प्रेना लेने के लिए मित्रों देश देश में राष्ट्रिय शिख्षानिती भी रागू हो रहा है और इख्यापे चर्चा एक्जाम वारियर यह सहज्दा ध्ये ध्यरे विद्यार्थियों को 21 शदी के लिए त्यार करने के लिए प्रधान मंतरी जी की सपना है भारत की विद्यार्थी ना के बल भारत की विश करें लाइब जैसे जना अंदुलन को विश्व में प्रधान मंतरी जी ने सुरू किया परियाब अरण विश्व बश्यों के आर्थनिती विश्व में टेक्नलोजी यह भारत की बच्चों के द्वारा निर्मीत होके दुनिया की समस्या की समाधान बने इसी अपेक्षा एन भब या कारेक्रम में हम सभी लोग एकत्रित हुए हैं इस कारेक्रम में कुछ समय प्रधान मंतरी बच्चों के साथ देश की बच्चों के साथ खुद कुछ समय विताएं मैं मानने प्रधान मंतरी जी को मंच पे साधर आमंतरित करता हूं नमस्ते शायद इतनी ठंड में पहली बार परिक्षा पे चर्चा हो रही है आम तोर पर फरवरी में करते हैं लेकिन आप विचार आया कि आप सब को 26 जन्वरी का भी लाब मिले फाइदा उठाये ना जो भार के हैं उन्होंने गहे थे करता पर पर कैसा लगा बाद अच्छा लगा अच्छा घर जाके क्या बताएंगे कुछ नहीं बताएंगे अच्छा साथियों समय ज़्यादा लेता नहीं हूँ मैं लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि ये परिक्षा पर चर्चा मेरी भी परिक्षा है और देश के कोटी कोटी विद्यार से मेरी परिक्षा ले रहे हैं और मुझे ये परिक्षा दिने में खुशी होती है आनन दाता है क्योंकि मुझे जो सवाल मिलते हैं लाखों की तादाद में बहुत प्रोएक्टिवली बच्चे सवाल पूछते हैं अपनी समस्या बताते हैं व्यक्तिगत पीड़ा भी बताते हैं मेरे लिए बड़ा सोभा कि है कि मेरे देश का युवा मन क्या सोचता है कि उल्जनों से गुजरता है देश से उसके अप्रिक्षाई क्या है सरकारों से उसके अप्रिक्षाई क्या है उसके सपने क्या है संकल्प क्या है याने सचमुच मैं मेरे लिए ये बहुत बड़ा खजाना है और मैं तो मेरी सिस्टिम को कहा हुआ है कि इन सारे सवालों को इखटा करके रखिए कभी 10-15 साथ के बार मोका मिलेगा तो उसको सोशल साइंटिस्टों के द्वारा उसका एनालीसिस करेंगे और पीडी बदलती जाती है वैसे स्थीतियां जैसे बदलती जाती है वैसे उनके सपने उनके संकल्पों की सोच कैसे बहुत माइक्रो तरीके से बदलती है इसका एक बहुत बड़ा फिसिस शायद ही इतना सेंपल किसी के बात नहीं होगा जीता आप लोग मिझे सवाल पूछ करके बहिचते है चलिए लंबी बाते नहीं करते हैं मैं चाहूँगा कि कहीं से शुरू करें तक हर बार मेरे पर एक सिकायत आती है कि साहब एक कारकम बहुत लंबा चलता है आपका क्यामत है लंबा चलता है लंबा चलना चाहिए अच्छा मुझे और कोई काम करना नहीं है अच्छा ठीक है आपकी के लिए हो अता ये क्या करेंगे कौन पहले पूछते हैं माननिय प्रधान मन्तरी जी LEY आपका प्रेरख एवं ज्यान वर्दक उत्भोधन सदैम हमें सकारात्मक उर्जा एवं विश्वास से भर देता है आपके ब्रहत अनुभव एवं ज्यान पूर्ण मार्ग दर्शन की हम सब उत्सुकता से प्रतिक्षा कर रहे हैं माननिय आपके आशिरवाद एवं अनुमति से हम इस कायरेक्रम का शिभारम करना चाहते हैं धन्यवाद मान्यवाद माननिय प्रधान मंत्री जी अपने समरिध सांस्कृतिक विरासत और स्थापत्य सांदर्य के लिए प्रसिद शहर मदुरई से अश्विनी एक प्रशन पूछना चाहती है अश्विनी कृपया अपना प्रशन पूछिए Honorable Prime Minister Sir, Namaskar. My name is Ashwini. I am a student of Kendra Vidyalia No. 2, Madurai, Tamil Nadu. My question to you sir is, how do I deal with my family disappointment if my results are not good? What if I don't get the marks I am expecting? Being a good student is also not an easy job. Expectations of others become so high that the person who is giving exam gets so much stress and they go into depression. Nowadays, it is common for students to cut their hands and become irritated and there is no one they could trust with their feelings. Kindly guide me on this. Thank you sir. Dhaniabad Ashwini Honorable Prime Minister Sir, Navteesh Dagur hails from the heart of India's capital Delhi, the imperial seat of several empires with his charming blend of a grand medieval history and amazing architectural style. Navteesh is seated in the hall and wishes to discuss an identical issue through his question. Navteesh, please ask your question. Good morning. Honorable Prime Minister Sir, I am Navteesh Jagur of Kendra Vidyalia, Pitampura, Delhi region. Sir, my question to you is, how do I deal with my family's situation when my results are not good? Kindly guide me sir. Thank you very much. Thank you, Navteesh. What says it is? My question is, I have an answer. Rajinwad Priyanka will be a good number for everyone. This means I went at this Я do welcome to him. This means you are my sayaran as well. Yes, roadside I have a good number for you. को प्रभावित करता है और इसे हल करने के लिए आपका मार्क दर्शन चाहते हैं कि अश्विनी आप क्रिकेट खेलती है क्या कि क्रिकेट में कि गूगली बॉल होता है निशाना एक होता है दिशा दूसरी होती है मुझे लगता है कि आप पहले इस बॉल में मुझा उड़ करना चाहती हो अगर परिवार के लोगों के आपके से बहुत अपेक्शाय होना बहुत स्वाबाविक है और उसमें कुछ गलत भी नहीं है लेकिन अगर परिवार के लोग अपेक्शाय सोशल स्टेटस के कारण कर रहे हैं तो वो चिंता का विशे है उनका सोशल स्टेटस का उन पर इतना दबाव होता है उनके मन पर इतना परभाव होता है उनको लगता है कि जब सोसाइटी में जाएंगे तो बच्चों के लिए क्या बताएंगे अगर बच्चे भीख है तो कैसे उनके सामने चल्चा करेंगे और कभी कभी माबाब भी आपकी छम्ता को जानने के बावजुद भी अपने social status के कार अपने आसपास के साथियों दोस्तों में कलब में जाते हैं society में जाते हैं कभी ताला में कपड़े दोएomie जाते हैं बैठते हैं बाते करते हैं बच्चो की बाते निकलती हैं फिर उनको एक sincerity complex आता है और इसलिए बहुत बड़ी बड़ी बाते बता देते हैं अपने बच्चों की लिए और फिर धीरे वो internalize कर लेते हैं और फिर घर में आकर के भी वो ही अपेशाएं करते हैं और समाज जीवन में ये सहच प्रभृत्ती बनी हुई है दूसरा आप अच्छा करेंगे तो भी हर कोई आपसे नई अपेशा करेगा हम तो राजनीती में हैं हम कितने ही चुनाओं क्यों नहीं जीत लें लेकिन ऐसा दबाव पैदा किया जाता है कि हमें हारना ही नहीं है दो सो लाए है तो बोले धाई सो क्यों नहीं लाए है धाई सो लाए तो तीन सो क्यों नहीं लाए है तीन सो लाए तो साड़े तीन सो क्यों नहीं लाए है चारों तरफ से दबाव बनाये जाता है लेकिन क्या हमें इन दबावों से दबना चाहिए क्या पल भर सोचिए कि आपको जो दिन भर कहा जाता है चारों तरफ से जो सुना जाता है उसी में अपना समय बर्बाग करेंगे कि आप अपने भीतर देखेंगे अपनी क्षमता, अपनी प्रावरेटी, अपनी आवश्रक्ता अपने इरादे थोड़ा हर अपेशाओं को उसके साथ जोड़िए आप कभी क्रिकेट मैच देखने गए होंगे तो आपनी देखा होगा कि कुछ बैश्मन खिलने के लिए आते हैं और पूरा स्टेडियम हजहरों लोग होते हैं स्टेडियम में वे चिल्लाना सरू करते हैं क्या वो ओडियन्स की डिमांड के उपर चोगे और चोगे लगाता है क्या ऐसा करता है क्या कोई प्लियर चिलाते रहे कितना ही चिलाते रहे उसका ध्यान उस बॉल पर ही होता है जो आ रहा है उस बॉलर के माइन को स्टेडि करने की कोशिश करता है और जैसा बॉल है बैसे ही खेलता है न की ओडियन्स चिलाता है फोकस रहता है अगर आप भी अपनी एक्टिविटी में फोकस रहते हैं तो या आपके जो कुछ भी दबाव बनता है आपके शाय बनती हैं कभी न कभी आप उसको मिटवित करेंगे आप उस संकटों से बहारा जाएंगे और इतलिए मेरा आपसे आगरह होगा कि आप दबावों के दबावों में न रहे हाँ कभी कभी दबाव को एनारिजिस कीजिए कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप स्वयम के भी से में अंडरेस्टिमेट कर रहे हैं आपके एक्षमता बहुत है लेकिन आप खूद ही इतने डिफिरिस्ट मेंटालिटी की है कि नया करने के लिए चोस होते नहीं तो कभी कभी वो अपेक्षाएं बहुत बड़ी ताकत बन जाती है बड़ी उर्जा बन जाती है और इसलिए आप एच्छा हैं माबाप को क्या करना है वो ने पहले ही कहा सामाजी दबाओ में माबाप ने बच्चों पर दबाओ ट्रास्पर नहीं करना चाहिए लेकिन बच्चों ने अपनी क्षमता से कम भी अपने आपको नहीं आखना चाहिए और दोनों चीजों की बर देंगे तो मुझे पक्का विश्वास है का आप ऐसी समस्याओं को भहत आराम से सुलिजा देंगे कहाँ गे एंकर माननिय प्रधान मंत्री जी आपका कोटी कोटी धन्यवाद आपके प्रेरक वच्चनों से अभिभावों को का अपने बच्चों के लिए समझने का मार्ग मिला है माननिय वर के दबाव मेरे न रहे हम गाट बानकर परिक्षा में उत्सा बनाए रखेंगे आपका धन्यवाद माननिय प्रधान मंत्री जी चमबा प्रकृति के अंचुए सौंदर्यों को समेटे भारत के पैरिस के रूप में प्रसेद परवत्य नगर है चमबा हिमाचल प्रदेश से आरूशी ठाकुर अभासी माध्यम से हमसे जूड रही है आरूशी क्रिप्या अपना प्रशन पूछे माननिय प्रधान मंत्री जी नमश्कार मेरा नाम आरूशी ठाकुर है और मैं केंद्रे विद्याले बनी खेग धलाजी जिलाचंबा की कक्षा ग्यारनी की छात्रा हूँ माननिय मेरा आपसे यह प्रशन है कि परिक्षा के दौरान जो बात मुझे सबसे जादा परिशान करती है वो यह है कि मैं पढ़ाई कहां से शुरू करूँ मुझे हमेशा लगता है कि मैं सब कुछ भूल गई हूँ और मैं इसी के ही बारे में सोचती रहती हूँ जो मुझे काफी तनाव देता है प्रिप्या कर्व मार दर्शन कीजिए धन्यवाद सर धन्यवाद आरुशी माननिय प्रधान मंत्री जी भारत में धान का कटोरा के माजा होता है दागा होता है वो कभी एक दूसरे में उलज जाकर के एकदम से बड़ा गुच्छा बन जाता है अब बुद्धिमा इनसान क्या करेगा यू यू खीचेगा कै थाकट लगाएगा क्या ऐसा नहीं करेगा तो तीरे से एक एक तार को पकड़ने कोशिश करेगा कि खुलने का रास्ता कहा है अब फिर दीरे दीरे खुलेगा तो इतना बढ़ा गुच्छा भी आराम से खुल और सारा माजा, सारा धागा एक जैसी जरुत है विशह उसके हाट लग जाएगा हमें भी उसके जोर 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 से ने करनी है आराम से सॉलुशन निकालना है और अगर आराम से सॉलुशन निकालेंगे तो मुझे पक्का विस्वास है कि आप उसको बड़े धंग से करेंगी दूसरा आपने कभी घर में अपनी माँ के काम को अब्जर्व किया है क्या यूं तो आपको अच्छा लगता है कि जैसे स्कूल जाए तो माने सब रेडीर करके रखा था सुबह स्कूल जाना था माने साथ तैयार करके रख दिया था लगता तो बहुत अच्छा है लेकिन क्या कभी अफजर किया है कि मां का टाइम मेनेजमेंट कितना बढ़िया है उसको पता है सुबह ये है तो मुझे च्छे बजे ये करना पड़ेगा साथे च्छे बजे ये करना पड़ेगा उसको नौ बजे जाना है तो ये करना पड़ेगा वो दस बजे घर आएगा तो ये करना पड़ेगा यानि इतना परफ़ेक्ट टाइम मेंजे मेनेजमेंट मां का होता है और जब ये काम सबसे ज़्यादा माग करती रहती है लेकिन किसी काम में उसको बोज अनुप पर भी होता है ठक गई बहुत काम है बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं करती क्यों? उसे मालू है कि मुझे इतने घंटे में यह यह तो करना है और दो एक्स्ट्रा टाइम मिलता है तब भी वो चूप नहीं बैठती कुछ नों कोज अपना creative activity करती रहती है सुई धाका लेके बैठ जाएगी कुछ नों करती रहेगी रिलेक्स करने लिए भी उसने विवस्ता रखती है अगर मा की गतिवीदी को धंग से अबजर करोगे तो भी आपको एज ए स्टूदेंट अपना time management का महत्व क्या होता है वो time management ने दो गंटे ये चार गंटे ये तिन गंटे ये नहीं micromanagement चाहिए किस विशय को कितना time देना है किस काम को कितना time देना है और इतना बंदन भी नहीं डालने है कि बस छे दिन तक ये करूंगा ही नहीं क्योंकि मुझे पढ़ना है फिर तो आप थक जाओगे आप धंग से उसको distribute कीजिये समय को जरूर आपको अलाब होगा धन्यवाद नहीं जरूर आफट टूरर टूरवट uważाटर 50 अट्ट्था टूरत आप जर शरूर asta रुपेश काश्यप यह रहीं स्टाज दिस्टिक जढुट इस नोग वाश्ति ट्रीब आर ऑार इन जादिटी प्रेश्ट कुछ फॉट इंट बाम्बू रुपेश इस प्रेजिए स्टिट बड़ प्रेश नेडिए अट्र इस वाजिए ऑट इस आप हैं इस और दिंट रु इंगले वस्टी पर लगाई है हां व्हाम स्वामी आत्मानन गवर्मेंट इंग्लिस मेडियम इसकूल दरवा दुष्टिक बस्तर चथेजगर सर्थ मैं क्वेश्टिन इवाइड अवाइड उन्फेर में इंग्जाम्स थैंक यू सर्थ Thank You Rupesh, Honorable Prime Minister Sir, from the heritage city of Jagannathpuri, the spiritual capital of Odisha, famed for its magnificent corn-shaped layout, rathyaatra and seren beaches, Tanmay Biswal seeks your guidance on a similar issue. Tanmay, please ask your question. Honorable Prime Minister Sir, Namaskar. My name is Tanmay Biswal. I am a student of Javanavadai Vidyalay, Konark, Puri Odisha. My question to you Sir is, how to eliminate cheating or copying activities of the students during examination? Kindly guide me on this. Thank you Sir. परिक्षा में मानिने प्रधान मंत्री जी, रुपेश और तनमें परीक्षा में अनुचित साद्नों के प्रियोग से कैसे बचा जाए, इस विशेपर आपका मार्ग दर्शन चाते हैं. शद्धी प्रधान मंत्री जी. मुझे खुशी हुई कि हमारे विद्ध्यार्शियों को भी ये लग रहा है कि परिक्षा में जो गलत प्रक्टेसिस होती हैं, माल प्रक्टेसिस होती हैं, उसका कोई रास्ता खोजरा चाहिए हैं. खास करके जो महनती भी द्यार्थी होती हैं, उनको जुरूर इसका बहुत ही चिंता रहती हैं, कि मैं इतनी महनत करता हूँ, और ये चोरी करकर के, कौपी करकर के, नकल करके अपना गाड़ी चला लेता है. पहले भी शायद चूरी तो करते होंगे लोग, नकल तो करते होंगे, लेकिन छुप-छुप करके करते होंगे. अब तो बिड़े गर्व से कहते हैं, कि आज सूपरवाजर को बुद्ध बना दिया. ये जो मुल्यों में बड़लावाया है, तो बहुत खतरनाख है. और इसलिए समाज ए सच, ये हम सब को सोच रहा होगा. दूसरा अनुभवाया है, कि कुछ कुल या कुछ ऐसे टीचर्स, जो टूशन क्रासिस चलाते हैं, उनको भी लगता है कि मेरा स्टूरंट अच्छे तरह से निकल जाए, क्योंकि मैंने उसके माबाप से पैसे लिये हैं, कोचिंग करता था, तो भी उसको गाइड करते हैं, मदद करते हैं, नकल करने के लिए. करते हैं न, ऐसे टीचर होते हैं न, नहीं होते हैं, तो बोलिए न, और उसके कारण भी दूसरा मैंने देखा हैं, कुछ स्टूडेंट, परदे में तो टाइम देखाते हैं, लेकिन नकल करने के तरीके ढूने में बड़े क्रियेटिव होते हैं, उसमें घंटे लगा देंगे, वो कापली बनाएंगे, तो उसमें छोटे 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 अक्षर होगी बनाएंगे, कभी कभी तो मुझे लगता है कि इसके वज़ाए उन नकल के तरीके, नकल की टकनीक उसमें जितना दिमाग खापाता है, और बड़े क्रियेटिव होते हैं ये चोटे करने वाले, इसके वज़ाए अगर उतना ही समय है, उसी क्रियेटिविटी को, टालेंट को सीखने में लगा देता, तो शायद वो अच्छा कर पा था, किसे ने उसको गाइड करना चाहिए था, किसे ने उसको समझाना चाहिए था, दूसरा ये बात समझ के चले, अब जिन्दगी बहुत बदल चुकी है, जगत बदल चुका है, और इस लिए, ये बहुत आवशक है, कि एक एगजाम से निकले, मतलब जिन्दगी निकल गई, यह संभव नहीं है जी, आज आपको डगर डगर हर जगा पे को इनको एक्जाम देनी पड़ती हैं, कितनी जगा पे नकल करोगे जी, और इसलिए जो नकल करने वाला है, वो शायद एकाद दो एक्जाम तो तो निकल जाएगा, लेकिन जिन्दगी कभी पार नहीं कर पाएगा नकल से जिन्दगी नहीं बन सकती हैं, हो सकता है, एक्जाम में मार्च इधर उदर करके ले आए, लेकिन कहीं कहीं तो क्वेस्चनिबल होगा ही, और इसलिए यह बातामन हमको बनाना होगा, कि एकार्थ एक्जाम में तुमने नकल की, हो गया तुम निकल गये, लेकिन आगे चल करके, शायद तुम जिन्दगी में फसे रहोगे, दूसरा जो विद्यार्थी कड़ी महनत करते हैं, उनसे में मैं कहूंगा, कि आपकी महनत आपकी जिन्दगी में रंग लाएगी, हो सकता है कोई ऐसा ही फाल्तू, दो-चार मार्श आप से उपर ले जाएगा, लेकिन वो कभी भी आपकी जिन्दगी की रुकावट नहीं बन पाएगा, आपके भीतर की जो ताकत है, आपके भीतर की जो ताकत है, वही ताकत आपको आगे ले जाएगी, क्रिपा करके, उसको तो फाइदा हो गया, चलो मैं भी उस रास्ते पर चल पड़ूँ, ऐसा कभी मत करना, कभी मत करना दोस्तों, एग्जामें तो आती हैं, जाती हैं, हमें जिन्दगी जीनी है, जी भर के जीनी है, जित्ते जित्ते जिन्दगी जीनी है, और इसलिए घर हमें है शौटकर की तर्ब नहीं जाब आ चैनि है और अपने dulu सब्रिंसरेश्ट फेर पटरी यहां होती है वाब भीज होता है तो मोग ब्रीज पर जाना पसंद नहीं करते हैं पटरी कुद करके जाते हैं कोई कारण नहीं सही वास मज़या आथा आए तुम्हां लिखा है शॉटकर बिल कट यूशॉट इसलिए कोई अगर शॉटकर से कुछ कर लेता होगा आप उसके टेंशन को पालिये मत आप अपने आपको उसे मुक्त रखिए आप अपने पर फोकस कीजिए आपको अच्छा परणाम मिलेगा अधन्यवाद धन्यवाद मारे नियव प्रधान मंत्री जी आपके वचन सीधे हमारे रिदे में उतर गए हैं आपका धन्यवाद Honorable Prime Minister Sir, from Palakar, the land of pedophils where the gentle breeze carries the aroma of harvested crops and the sound of traditional Kerala music सूजल के seeks your guidance. सूजल, please ask your question. नमस्कार, आधर नियव प्रधान मंत्री महोद है, मेरा नाम तेज़ सुझे है, मैं नौवी कक्षा में केंद्र विद्याले कंजी कोड एरनाकुलम संभा का चात्र हूँ, मेरा प्रशन यह है, हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क मेंसे कौन सा वर्क जरूरी है? क्या अच्छ क्या पूछ रहे हैं? क्या पूछ रहे हैं? सर, हार्ड वर्क के बाद, हार्ड वर्क, हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क, हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क, हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क, हार्ड वर्क, हार्ड वर्क, हार्ड वर्क, हार्ड वर्क, हार्ड वर्क, हार्ड कथा पड़ी होगी है है सबने जुरूर पड़ी होगी है और इससे आप अंदार लगा सकते हैं कि स्मार्ट वर क्या होता है हाड वर क्या होता है हम बच्पन में थे तो एक कथा सुना पराते थे कि गड़े में पानी था पानी जड़ा गहरा था और एक कववा पानी पीना चाहता था लेकिन अंदर वो बहुच नहीं पाता था तो उस कववे ने छोटे-छोटे कंकर उठा करके उस गड़े में डाले और दिरे-दिरे पानी उपर आया और फिर उसने आराम से पानी पीया सुना है लेकथा अब इसको आप क्या कहेंगा हाड़ वर कहेंगे कि स्मार्ट वर कहेंगे और देखिए ये जब कथा लिखी गई रहा तब स्ट्रॉ नहीं था बाजार में जाके स्ट्रॉले के आता कुछ लोग होते हैं जो हाड़ वर्क ही करते रहते हैं कुछ लोग होते हैं जिनके जिवेन में हाड़ वर्क का नामों निशान नहीं होता है कुछ लोग होते हैं जो हाड़ ली स्मार्ट वर्क करते हैं और कुछ लोग होते हैं जो स्मार्ट ली हाड़ वर्क करते हैं और इसलिए कोवा भी हमें सिखा रहा है कि स्मार्टली हाड़ वर्क कैसे करना और इसलिए हमें हर काम को पहले काम को बारी कैसी समझी है कुछ लोग होगे आपने देखा होगा कि चीजों को समझने के बजाए सीधा ही अपनी बुद्धी अपनाना शुरू कर देते हैं पिर धेर सारी महरत के परणा मिलता ही नहीं है मुझे आध है मैं बहुत पहले ट्राइबल बेल्ट में काम करता था तो मुझे काफी इंटियर में जाना था तो किसी ने हमें उस जमाने की जो पुरानी जीप होती थी उसने विवस्था की आप उसको लेके जाईए अब सुबह हम कोई साड़े पाच बें निकले माले थे लेकिन हमारी जीप चली नहीं रही थी हम अब देर सारी कोशिश से कि ये धके मारे ये क्या दुनिया भर का हार्ड वर्क किया ठीकिन हमारी जीप नहीं चली है गठ का मिए तो यह मिखैनिक को बुलाया है अब मिखैनिक ने है मुशकिल दुमरीट लगाया होगा है और दो मिनिट में उसने चीक कर दिया beyond फिर कह है सब 200 रुपे दे ने पड़ेंगे खाया यार 2्मिनिट का 200 रुप्या मुले साब ये 2 मुनिट का का 200 रुपया नहीं है यह 50 साल के अनुभव का 200 रुपया है अब हम हार्वर कर रहे जिब नहीं चल रही थी उसने स्मार्टली थोड़े से बोल्टाइट करने थे हाट लिए उसको दो मिनिट लगा हो गए गड़ी चल गई है कहने का तात्पर यह है कि हर चीज बड़ी महनद मजदूरी से करेंगे तो होगा ऐसा आप देखा होगा पहलवान जो होते हैं जो खेल कुद की दुनिया के लोग होते हैं उसको कौन सा खेल से वो जुड़ा हुआ है उस खेल मेर उसको किस मसल्स की ज़रूरत होती है जो ट्रेनर होता है उसको मानूम है अब जैसे कि विकेट के पर होगा तो बिकेट के पर को ऐसे ही जुक कर के गंटों तक खड़े रहना होता है अब हमें क्लास में कुछ गलत की और टीचर कान पकड़के नीचे बिठा द तो कितना दर्द होता है होता एक नहीं होता है एक तो साइकोलोजिकल भी होता है फीजिकल भी होता है कि पैर ऐसे करके कान पकड़ बैठना होता है तकलिप होती है ना लेकिन जो विकेट कीपर होता है ना उसकी ट्रेनिंग का हिस्सा होता है उसको गंतों तक ऐसे बिटा खड बॉलर होता है तो उसको उस विदा की जरूत नहीं है उसको दूसरी विदा की जरूत है तो उसको वो करवाते हैं और इसलिए हमें भी जिस चीज पे जरूरत है वहीं फोकस करना चाहिए जो हमारे लिए उपयोगी है हर चीज प्राप्त करने की कोशिश से महनत बहुर हाथ पर उचे करते रहो दोड़ते रहो टिकना करो फलाना करो जेनरल हेल्थ के लिए फिट्नेस के लिए ठीक है लेकिन अगर मुझे एच्व करना है तो उन स्पैसिपिक एरियास को मुझे एड्रेस करना होगा और यह जिसको समझ होती है वो परिणाम भी देता है अगर बॉ इंद Contứng करना होगा है हर्वर तो वह भी करते हैं लेकिन वह स्मार्टली हाड़वर करते हैं और स्मार्टली हाड़वर करते हैं कब जाकर के पोलावाद बहुत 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 दलुवाब थांक यू ओनरेबल प्राइम मिनिस्टर सर्व और इंसाइफल गाइदेंस ओन चूजिंग कंसिस्टेंट हार वर्क इन और लाइफ माननिय प्रधान मंत्री जी गुरु द्रोनाचार्य के नाम से विख्याद साइबर सिटी हरियान के प्रसिद्ध और द्योकिक नगर गुरु ग्राम की छात्रा जोविता पात्रा सबागार में उपस्थिद है और आपसे प्रशन पूछना चाहती है जोविता कृप्या अपना प्रशन पूछे नमस्कार, Honorable Prime Minister Sir My name is Jovita Patra and I am a student of Class 10th of Jawahar Navode Vidyalaya Guru Gramm Haryana It's my privilege and great honor to participate in the Pariksha Pechajah 2023 Honorable Prime Minister Sir, my question to you is Being an average student, how can I focus on my studies? Kindly guide me on this issue Thank you Sir धन्यवाद जोविता, माननिया प्रधान मंत्री जी जोविता पात्रा, एक average student आपसे एक्जामे कैसे बहतर करे इसके बारे में आपसे मार्क दर्शन चाहते है कृप्याउन का मार्क दर्शन करे माननिया प्रधान मंत्री जी सबसे पहले तो मैं आपको बधाई देता हूँ कि आपको पता है का आप average है वरना ज्यादा तर लोग ऐसे होते हैं जो below average होते हैं और अपने आपको बड़ा तेश्मारगा मानते हैं सब बंदर के वापारी मानते हैं तो मैं सबसे पहले आपको और आपके माता पिता जी की भी बधाई देता हूँ एक बार आपने इस सत्य को स्विकार कर लिया कि हाँ भी मेरी एक शेप श्मता है मेरी अस्तिती है मुझे अभी इसके अनुकुल चीजों को ढूंड़ा होगा मुझे बहुत बड़े तेश्मारगा बंदे के ज़रोत नहीं है हम अपने सामर्थ को जिस दिन जानते हैं न तो हम सबसे बड़े सामर्थवान बन जाते हैं जो लोग खुद के सामर्थवान को नहीं जानते हैं उनको सामर्थवान बनने में बहुत सारी रुकावटे आती हैं इसलिए इस थित्य को जानना ये अपने आप में इश्वर ने आपको शक्ति दी है आपके टीचर से शक्ति दी है आपके परिवार ने शक्ति दी है और मैं तो चाहूंगा हर माबाप से आप बच्चों का सही मुल्याकन कीजिए उनको उनके अंदर हीन भावना पैदा होने मत दीजिए लेकिन सही मुल्याकन कीजिए कभी कभी आप लोग उसको कोई बहुत बढ़ी महंगी चीज लानी है तो आप आराम से उसको करें ले निवे अपने घर की अतनी ताकत नहीं है इस चीज हम नहीं ल नहीं है और इसलिए हम एक सामान्य स्तर के वेक्ति हैं और ज्यादा तर लोग सामान्य स्तर के ही होते हैं एक्स्ट्रा ओर्डिनरी बहुत कम लोग होते जी लेकिन सामान्य लोग असामान्य काम करते हैं और जब सामान्य वेक्ति असामान्य काम करते हैं तब वो कही पर चले जाते हैं, एवरेज के मांदन को तोड़ करके निकल जाते हैं, और इसलिए हमें कभी भी ये सोच रहा है, दुनिया में आप देखिए, जावाजर जो लोग सफल हुए है, वो क्या है जी, वो किसी जमाने में एवरेज लोग थे जी, असामान ने काम करके आये हैं, बहुत बड़ा प्रणाम लेके आये हैं, अब आपने देखा होगा, इन दिनों दुनिया में पूरे विश्व के आर्थिक सितियों की चर्चा हो रही है, कौन देश कितना आगे गया, किस की आर्थिक सिति कैसी है, और कोरोना के बाद तो ये और ऐसा तो नहीं है, कि दुनिया के पास अर्थवित्ताओं की कमी है, बड़े बड़े नॉबल प्राइब बिनर है, जो गाइड कर सकते हैं, कि ऐसा करने से आर्थिक सितियों बनेगी, ऐसा करने से आर्थिक सितियों कोई कमी नहीं है, ग्यान का प्रवाब बातने वाले त जिन्नों ने बहुत कुछ किया है लेकिन हम ने देखा है कि भारत आज दुनिया में आर्थिक जो तुलनात्मक हो रहा है भारत को एक आशा की किरन के रुप में देखा जा रहा है कृप्या हम युवाओं को भी प्रेर ना दे ताकि हम जीवन के हर परिक्षा में सफल हो धन्यवाद आप लोग एक्जाम देते हैं और घर आकर के जब परिवार के साथ या दोस्तों के साथ बैड़ते हैं कभी टीचर से निकट नाता है उनसे बैड़ते हैं और कोई सवाल का जवाब ठीक नहीं आया तो आपका पहला रियक्षन होता है यह आउट ओफ सिलिबस था यही होता है नहीं तो यह भी आउट ओफ सिलिबस है लेकिन मैं अन्दाज कर सकता हूँ कि आप क्या कहना चाहते हैं अगर आपने मुझे न जोड़ा होता तो शायद आप अपनी बात को और धंग से कहना चाहते होंगे लेकिन शायद आपको मालूम है कि आपके परिवार वाले भी सुन रहे हैं तो ऐसा खुल करके बोलने में खत्रा है इसने बड़ी चतुरा ही सापने बुझे अदल लपेट लिया है देखिए जहां तक मेरा सवाल है मेरा एक कन्विक्शन है और मेरे लिए यह आर्टिकल अपफेट है मैं सिध्धांत तहम मानता हूँ कि समरिद्ध लोक्तंतर के लिए आलोचना एक शुद्धी यगन है आलोचना यह समरिद्ध लोक्तंतर की पुर्वशर्थ है और इसलिए आपने देखा होज़गा है टेक्लोलोजी में ओपन सोर्स टेक्लोलोजी होती है बालू है ना ओपन सोर्स होता है उसमें सब लोग अपने पनी चीज़े डालते हैं और ओपन सोर्स टेक्लोलोजी के माध्यम से यह अलाउ किया जाता है कि देखे भी हमने इंकिया है हम यहां जाकर क्या अटके हैं हो सकता है कुछ कमिया होगी तो लोग उसके अंदर अपने अपने टेक्लोलोजी को इंसर्ट करते हैं और काफी लोगों के प्रयास्ते वो एक्तम से सम्रुद्ध एक स्वापफ़र बन जाता है यह ओपन सोर्स आजकर बहुती ताकतवर एक इंस्ट्रुमेंट माना जाता है उसी प्रकार से कुछ कम्पनिया अपनी प्रोड़क को मार्केट में रख भी है और चैलेंज करती है कि उसमें जो कमिया है वो दिखाएगा उसको हम इनाम देंगे बाउंट सिस्टिम की व्यवस्ता खड़ी हुई है इसका मतलब यह हुआ कि हर कोई चाहता है कि कमिया जो हो उससे मुक्ती का रास्ता कोई इंगीद करेता हो तो होगा ना लेकिन कभी कभी क्या होता है आलोचना करने वाला कौन है उस पर सारा मामला सैट हो जाता है जैसे माल दीजिए आप यहां स्कूल के अंदर फैंसी ड्रेस कॉम्पूटिशन है और आपने बड़े चाव से बढ़िया फैंसी ड्रेस पहन करके गई और आपका प्रिया दोस्त है एक डम प्रिया दोस्त जिसकी मात आपको हमेशा अच्छी लगती है वो कहेगा यार तुम्हें ऐसा क्या पहना यह अच्छा नहीं लग रहा है तो आपका एक रियक्शन होगा और एक स्टूडेंट है जो आपको थोड़ा कम पसंद है negative vibrations हमेशा आते हैं उसको देखते ही आपको उसके बाते बिल्कुल पसंद नहीं है वो कहते हैं देखो यह क्या पहन काया है कैसे पहनते हैं क्या तो आपका एक दूसरा यह चलोगा क्यों जो अपना है वो कहता है तो आप उसको positive लेते हैं उस आलोचना को लेकिन जो आपको पसंद नहीं है वो वो ही कह रहा है लेकिन आपको गुस्तात है तू कौन होता है मेरी मर्जी ऐसा ही होता है न उसी प्रकार से आप आलोचना करने वाले आदतन करते रहते हैं तो उनको एक मक्से में डाल दीजिए दिमाग खपाईए मत ज्यादा क्योंको उनका इरादा कुछ और है अब घर में आलोचना होती है क्या मैं समझता हूँ कुछ गल्ती हो रही है घर में आलोचना नहीं होती है ये दुरभागे का विशा है अलोचना करने के लिए माबाप को भी बहुत अध्यान करना पड़ता है आपको अब्जर करना पड़ता है आपके टीचर को मिलना पड़ता है आपके दोस्तों के आदते जाननी पड़ती है आपकी दिन्चरिया को सबना करना पड़ता है आपको फोलो करना पड़ता है आपका मोबैल फोन पर कितना टाइम जा रहा है स्क्रीन पर कितना टाइम जा रहा है सारा बहुत बारी किसे कुछ ने बोलते हुए माबाप अबज़र करते हैं फिर कभी आप किस अच्छे मुड़ में होते हूं अच्छे मुड में होते हैं अकेले होते हैं तब प्या और जो गुस्सा आपको आता है न वो टोका टोकी काता है कुछ भी करो खाने पे बैठे हैं कुछ भी कहेंगे ये खाया तो भी कहेंगे नई खाया तो भी कहेंगे यही होता है न देखिये अब आपके माता पिता जी आपको पकड़े के घर जाके कहाई तोका तोकी जो है वो अलोचना नहीं है अब माबाप से मैं आविरह करूँगा कि किर्पा करके आप अपने बच्चों की भलाई के लिए ये तोका तोकी के चक्कर से बाहर निकलिए उससे आप बच्चों की जिंदगी को मोल नहीं कर सकते हैं ऊपर से इतना मन से कुछ उद्दिन अच्छे मूड में हैं कुछ अच्छा करने के मूड में हैं और आपने सुबह कुछ कह दिया देख दूठ ठंडा हो गया तो दूद पीता नहीं है शुरू कर दिया तो तो ऐसा ही है फ़ला नहीं देख कैसा करता है तुरंट सुभे अपनी मा कहती है ऐसे दूद पे लेता है फिर उसका दिमाख फटलता है और दिन बर का उसका काम है बरबाद हो जाता है और इसलिए अब आप देखिए हम लोग पार्लामेंट में कभी आप लोग पार्लामेंट का डिबेट देखते होंगे पार्लामेंट का जो टीवी है कुछ लोग बहुत अच्छी तैयरी करके आते हैं पार्लामेंट में अपनी स्पीच देने के लिए लेकिन स्वभाव से जो सामने विपक्ष के लोग होते हैं न वो आपकी साइकोलोजी जानते हैं तो कुछ में ऐसे ही कोई टिपनी कर देते बैटे-बैटे और उसको मालूम है कि टिपनी ऐसी है कि वो रियक करेगा ही करेगा तो हमारा MP होता है उसको लगता है अब इंपोर्टन यसकी टिपनी है इसलिए जो तैयरी करके आया है वो छूड़ जाती है और वो उसी की टिपनी को जवाब देता रहता है और अपना पूरी परमादी कर देता है और अगर टिपनी है है हसी में जाग में बॉल खेल लिया खेल लिया चुट्टी कर दी दूसरी सेकर्ण पर अपने विशे पर चला जाता है तो इसको फोकस एक्टिविटी का परणाम मिलता है और इसलिए हमें अपना फोकस सोड़ना नहीं चाहिए दूसरी बात है देखे आलोचना करने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है बहुत अध्यन करना पड़ता है उसका एनालीजिस करना पड़ता है कंपरिजन करनी पड़ती है बुदकाल देखना पड़ता है वरतमान देखना पड़ता है भविश्ट देखना पड़ता है बड़ी मेहनत करन ही पड़ती है तब जाके आलोचना संभव होती है और इसलिए आजकल शौटकट का जमाना है है जादा तर लोग आरोप करते हैं है आलोचना नहीं करते है आरोप और आलोचना के बीच में बहुत बड़ी खाई है हम आरोपों को आलोचना न समझें आरो आरोचना तो एक प्रकार से वो नूट्रियन्ट है जो हमें समर्द करता है आरोप वो चीजे हैं जिसको हमने आरोप लगाने वालों को गंपीरता से लेने के जरुत नहीं है समय बरबात की जरुत नहीं है लेकिन आरोचना को कभी लाइट नहीं लेना चाहिए आलो चर्णा को हमेशने मुल्यवान समझना चाहिए वो हमारी जिंदगी को बनाने कंवे बहुत काम आती है और अगर हम इमांदार है हमने प्रामाणिक सत्य निश्चा से काम किया है समाज के लिए काम किया है निश्चित मकसद के लिए काम किया है तो आरोपों की बिलकुल परवा मत किजिए दोस्तों मैं समझता हूँ आपकी एक बहुत बड़ी ताकत बन जाएगी बहुत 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 बन्यवाद माननिय प्रधान मंत्री जी आपकी सकारात्मक उर्जा ने करोडों देशवासियों को नया मार्क दिखाया आपका धन्यवाद माननिय प्रधान मंत्री जी तालों के शहर बोपार के दिपेश अहिरवार आभासी माध्यम से हमसे जुरे हुए है एवं मानिय प्रधान मंत्री जी से प्रश्न पूछना चाहते है दिपेश क्रिप्यापना प्रश्न पूछे दिपेश माननिय प्रधान मंत्री जी अधिताब गुपता का प्रश्न इंडिया टीवी द्वारा चुना गया है अधिताब हमसे आभासी माध्यम से जुड़े रहे हैं अधिताब अपना प्रश्न पूछिए मेरा नाम अधिताब गुपता है मैं टेंथ क्लास में बढ़ता हूँ जैसे की टिकनोलोजी बढ़ती जा रही है वैसे भी हमारी डिस्ट्राक्शन जो है बहुर ज़रा बढ़ती जा रही है हमारा फोकस पढ़ाई पे कम होता है और सोशल मीडिया पे जाद होता है तो मेरा करें और सोशल मीडिया पे कम करें क्योंकि आपके टाइम पे इत्ती जादा डिस्ट्राक्शन नहीं होती थी जितनी अभी हमारे टाइम पे है धन्यवाद अधिताप, Honorable Prime Minister Sir, the next question comes from Kamakshi Rai on a subject that is central to many students. Her question has been selected by Republic TV. Kamakshi, please ask your question. Greetings Prime Minister and everyone. I am Kamakshi Rai, studying in class 10th from Delhi. My question to you is, what are the different ways that can be adopted by a student to not easily get distracted during their exam times? Thank you. धन्यवाद का माक्षी, मानेनिय प्रधान मंत्री जी, इस प्रशन का जुनाव, ZTV द्वारा किया गया है. मनन मित्तल, हमसे आभासी माध्यम से जुड़े हैं. मनन, कृपे आपना प्रशन पूछिए. नमस्ते प्रधान मंत्री जी, मैं मनन मित्तल, DPS Bangalore South से बोल रहा हूँ. मुझे आपसे एक प्रशन है. ओन्लाइन पढ़ाई करते वक्त, बहुत सारे distractions होते हैं, जैसे कि ओन्लाइन गेमिंग वगेरा वगेरा, हम इससे कैसे बचने हैं? ये श्टूडल था क्या? ओगे जैक में खोते रहते हो गे. सबसे पहले तो निरने ये करना है कि आप स्मार्ट है कि गैजेट स्मार्ट है कभी कभी तो लगता है कि आप अपने से भी ज़्यादा गैजेट को ज़्यादा स्मार्ट मान लेते हैं और गल्ती वहीं से शुरू हो जाती है आप विश्वास करिए परमात्मा ने आपको बहुत शक्ति दी है आप स्मार्ट है गैजेट आपसे स्मार्ट नहीं हो सकता है आपकी जितनी स्मार्टनेस ज़्यादा होगी उतना गैजेट का सही उप्योग आप कर पाएंगे वो एक इंस्टुमेंट है जो आपकी गती में नई तेजी लाता है ये अगर हमारी सोच बनी रही तो मैं समतना हूँ कि शायद शायद आप उससे छुटकारा पाएंगे दूसरा देश के लिए बहुत बड़ी चिंता का विशा है जी मुझे कोई बता रहा था कि भारत में एवरीज छे गंते लोग स्क्रीन पे लगाते हैं गंटे अब जो इसका बिजनेस करते हैं उनके लिए तो खुशी की बात है जब मोबाइल फॉन पर टॉक टाइम होता था तो टॉक टाइम में कहते हैं कि उस समय एवरेज 20 मिनिट जाती थी लेकिन जब से स्क्रीन और उसमें से रील क्या होता है एक बार शुरू करने के बार निकलते हैं कि उसमें से बाहर क्या होता है नहीं बोलेंगे अच्छा आप लोग कोई रील देखते नहीं है नहीं देखते हैं ना तो फिर शर्माते क्यों हो बताओ ना निकलते हैं के बार अंदर से देखिए हमारी क्रियेटिव उमर और हमारी क्रियेटिविटी का सामर्थ अगर एवरेज हिंदुस्तान में छे गंटे स्क्रीन पर जाएं तो यह बहुत चिंता का विशर है एक प्रकार से गैजेट हमें गुलाम बना देता है हम उसके गुलाम बन करके जी नहीं सकते हैं पर मात्मा ने हमें एक स्वतंत्र अस्तित्व दिया है स्वतंत्र व्यक्तित्व दिया है और इसलिए हमें सचेत रहना चाहिए कि कहीं मैं इसका गुलाम तो नहीं हूँ आपने देखा होगा आप कभी भी देखे होगे मेरे हाथ में कभी कोई मुबाइल फोन चाहिए आप प्रेयरली कभी देखा होगा मैंने क्यों अपने आपको समाल के रखा हुआ है जबकि मैं एक्टिव बहुत हूँ उसके लिए समय मैंने टाइक किया हुआ है उस समय के बहार में ज्यादा नहीं करता हूँ और इसलिए लोग तो मैंने देखा है अच्छी मीटिंग चल रही है यह बहुत अच्छी और थोड़ा सा वैब्रेशन आया तो ऐसे निकाल के देखता है मैं समझता हूँ कि हमने खुद ने कोशिश करनी चाहिए कि हम इन गैजेट्स के गुलाम नहीं बनेंगे मैं एक स्वतंत्र व्यक्टीक रहूँ मेरा स्वतंत्र अस्पीक रहे और उसमें से जो मेरे काम की चीज है उस तक ही मैं सिमित रहूँगा मैं टेकलोलोजी का उप्योग करूँगा मैं टेकलोलोजी जब भागूँगा नहीं लेकिन मैं उसकी उपयोगीता और आवशक्ता अपने मुताबिक करूँगा अब मा लीजिये आपने ओनलाइन धोसा बनाने की बढ़िया रेसिपी पढ़ ली घंटा लगा दिया कौन-कौन से इंग्रेडियन्स होते हैं वो भी कर लिया पेड बर जाएगा क्या बर जाएगा क्या नहीं बरेगा न उसके लिए तो दोसा बना के खाना पड़ेगा न और इसलिए गेड जो परुस्ता है वो आपको पुन्रता नहीं देता है आपके भीतर का सामर्त आप आपने देखा होगा पहले की जमाने में बच्चे बड़े आराम से पहड़ा कर देते थे पहड़ा बोलते है न और बड़े आराम से बोलते थे और मैंने देखा है जो भारत के बच्चे विदेश जाते थे न तो विदेश के लोगों को बड़ा अस्रे होता था कि ये कैसे इतना पहड़ा बोल देता है अब उसको कुछ लगता नहीं था अब आप देखे धीरी धीरी क्या हो गया है हमें पहड़ा बोलने वारा बच्चा धूनना पड़ता है क्यों उसको अब आग गया है हो गया यानि हम अपनी क्षमता खो रहे हैं हमें अपनी क्षमता खोए बिना क्षमता को आगे बढ़ाना यह हमें कॉंसियसली प्रयास करना पड़ेगा अदर्वाइज धीरे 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 करके वो विधा खतम हो जाएगी हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम अपने आपको लगारता टेस्ट करते रहें मुझे यह आता है कि नहीं आता है बना तो आजकल तो आटिफिशियल इंटरिजियंस के इतने प्रेटफोर्म आए है कि आपको कुछ करने के जरूत नहीं है उस प्रेटफोर्म पर जाकर के चैट पर चले जाएंगी तो आपको दुनिया भर की चीज़े मतागर कर दे देता है वो अब तो गूगल से भी एक स्टेप आगे चला गया है अगर आप उसमें फस गए तो आपकी क्रियेटिविटी खतम हो जाएगी और इसलिए मेरा तो आगर रहेगा कि आप दूसरा हमा उपवास की परमपरा होती है कि कुछ जरा ऐसा रखता है तो आप फास्टिंग करो कुछ हमारे देश में है कुछ रिलीजियस रिजूलस में भी होता है फास्टिंग करो अब वक्त बदल चुका है तो मैं आपको कहूंगा क्या आप हपते में कुछ दिन या दिन में कुछ गंटे यह टेकनोलोजी का फास्टिंग कर सकते हैं क्या कि उतने घंटे उस्तितर जाएंगे ही नहीं आपने देखाओं का कई परिवार होते हैं गर्वे बड़ा दस्वी बारवी दस्वी बारवी बड़ा टेंशन शुरू में हो जाता है अगली साल कुछ नहीं है वो बारवी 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 बड़ा लगा देते हैं लेकिन क्या हम स्वभाव से टाय कर सकते हैं कि सबता हमें एक दिन मेरा डिजिटल फास्टिंग होगा नो डिजिटल डिवाइस मैं किसी को हाथ नहीं लगाऊंगा उसमें से जो फाइदा होता है उसको अबजर कीजिए धीरे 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 आपको उसका समय बढ़ाने का मन करेगा उसी प्रकार से हमने देखा है कि परिवार हमारे तो छोटे होते जा रहे हैं अब परिवार भी इस डिजिटल दुनिया में फस रहे हैं एक ही घर में मा, बेता, बेहन, भाई, पापा सब रह रहे हैं और एक ही कमरे में वो उसको वाटसप कर रहा है मैं आपके इक बात बता रहा हुगा है मा भी पापा को वाट्सअप करेगी देखा होगा आपने घर में सब बैठे हैं साप में तो हर अपने मुबाइल में ख्वया हुआ है उदर देख रहा है यह इदर देख रहा है यही हो गया है ना मुझे बताईए परिवार कैसे चलेगा जी पहले तो बस में ट्रेन में जाते थे तो लोग गपे मारते थे अब अगर कनेक्टिविटी मिल गई तो पहला काम यही जैसे दुनिया भर का काम उन्हीं के पास है उनके बिना दुनिया रुख जाने वाली है यह जो बिमारिया है इस बिमारियों को हमें पहचानना होगा हम अगर इन बिमारियों को पहचानेंगे तो हम बिमारियों से मुक्त हो सकते हैं और इसलिए मेरा आगर है गर में भी क्या आप एक एरिया तै कर सकते हैं क्या परिवार में जाके आज़ी तय कीजिए एक एरिया तय करें ये एरिया जो है नो टेक्नोलोजी जोन मतलब वहाँ टेक्नोलोजी को एंट्री नहीं मिलेगी वहाँ आना है घर के उस कौने में तो मोबैल वहाँ रखते आओ और वहां आराम से बैठेंगे बाते करेंगे नो टक्नलोजी जोन भर के अंदर भी एक कौना बना दीजे जैसे देवगर होता है भगवान का मंदिरी का अलग होता है कौने में वैसा ही बना दीजिए भी इस कौने में आना है चलो वहाँ मोबेल बार क्या हो यहां ऐसे बेटो, आप देखिये, तीरे दिरे आपको जीवन जीने का आनन्द सुरू होगा, आनन्द का सुरू होगा तो आप उसकी गुलामी में से बाहर आओगे, बहुत बहुत देनवाद Thank you Honorable Prime Minister Sir, for sharing such light-hearted mantra of digital fasting to tackle challenging situations in such an easy manner Maa Niniya Pradhan Mantri Ji, Himalaparvat Malamastit, Prakritik Sondaryya Sabharpur Union Territory, Jammu से, Nida, हमसे आभासी माध्यम से जोड रही हैं, एवं आपसे प्रश्न पूछना चाहती हैं Nida, अपना प्रश्न पूछे Honorable Prime Minister Sir, Namaskar, I am Nida, of Class 10th from Government Model High School, Sujwan, Jammu Sir, my question is, when we work hard but do not get the desired result, then how can we put that stress in a positive direction Respected Sir, have you ever been through such a situation? Thank you धन्यवात Nida, मानिनिय प्रधान Mantri Ji, भगवान कृष्ने के उपदेश की भूमी, खेल जगत में ख्याती प्राप, नीरत चोप्रा जैसे विख्यात खिलाडियों के प्रदेश, हरियाना के पलवल से प्रशांद आपसे प्रश्न पूछना चाहते हैं प्रशांद कृपिया अपना प्रश्न पूछे इन रात हम उस कॉंपिटिशन के भाव में जीते हैं, तनाव का ये भी एक कारण होता है हम अपने लिए जीए, अपने में जीए, अपनों से सीखते हुए जीए सीखना सबसे चाहिए, लेकिन अपने भीतर के सामर्त पर बल देना चाहिए अगर ये हम करते हैं, तो तनाव से मुक्ति की संभावना बढ़ जाती है दूसरा, जीवन के तरफ हमारी सोच क्या है जिस दिन हम मानते हैं, कि ये एक्जाम गई मतलब जिन्दिगी गई फिर तो तनाव शुरू होना ही होना है जीवन किसी एक स्टेशन पर रुखता नहीं है जी अगर एक स्टेशन छुट गया, तो दूसरी ट्रेन आएगी, दूसरे बड़े स्टेशन पर ले जाएगी अब चिंता मत कीजिए एक्जाम वो एंड अप दलाइफ नहीं होता है जी ठीक है हमारे अपनी कसोटी होनी चाहिए हम अपने आपको कसते रहे, अपने आपको सचते रहे यह हमारी कोशिश होनी चाहिए लिए हमें इस तनाव से मुक्ति का मन में संकल्प कर लेना चाहिए जो भी आएगा, मैं जिन्दगी को जीने का तरीका जानता हूँ मैं इससे भी निपट लूँगा अगर आप निकट कर लेते हैं, तो फिर आराम से हो जाता है और इसलिए मैं समझता हूँ कि इस प्रकार के परिणाम के तनाव को कभी कभी उतना मन में लेनी के आवशकता नहीं है जी धन्यवाद आपका अनुभाव सुनकर हमें नई जीट ना आई है आपका धन्यवाद Honorable Prime Minister Sir Our Akshara City lives in the Rangareti District in Telangana She is in quest of a significant subject and looks up to you for directions Akshara, please pose for your question Maniavar, मेरा प्रधान मंत्री जी, सादर नमशकर मेरा नाम है आर Akshara Siri मैं जवाहर नौदर वद्याले, Rangareti, हैदरबाद की नवी कक्षा की छात्रा हूँ Maniavar, मेरा प्रशन है, हमें अधित आशाय सीखने के लिए क्या करना चाहिए मैं इसमें आपकी मार्गजर्शन चाहती हूँ धन्यवाज श्रीमान इसी से मिलता जुलता प्रश्ट, रितिका गोड के, भारत की हृदे नगरी भोपाल से आई है वे हमारे साथ सबागार में है, रितिका क्रिप्य अपना प्रशन पूछे अदर्णी प्रधान मंत्री जी, नमशकार मेरा नाम रितिका गोड के है, मैं भोपाल मद्द परदीश, कक्षा, बारवी की छात्र शाज की सुभाश उतक्रश्ट मादमिक विद्ध्याले, स्कूल फोर एक्सिलन्स की छात्रा हूँ सर, मेरा कोशन आपसे यह है, कि हम अधिक से अधिक भाशाएं कैसे सीख सकते हैं और ये क्यों जरूरी है, धन्यवाद धन्यवाद रितिका, मानने प्रिधान मंत्री जी, कृपया अक्षरा और रितिका को बहुबाशी कोशल प्राप्त करने के लिए मार्ग दर्शन करें, जो की समय की आवशकता है, मानने प्रिधान मंत्री जी बहुत ही अच्छा सवाल पूशा आपने वैसे मैं शुरू में कह रहा था कि बाकी चीज़े छोड़ करके थोड़ा फोकस होते जाईए फोकस होते जाईए लिकिन एक ऐसा सवाल है कि जिसमें मैं कहता हूँ कि आप जड़ा एक्स्टरवर्ड हो जाईए थोड़ा बहुत एक्स्टरवर्ड होना बहुत जरूरी होता है और यह मैं इसलिए कह रहा हूँ भारत विविद्यताओं से भारा हुआ देश है हम गर्व के साथ कह सकते हैं कि हमारे स्पास सैक्ड़ो भाषाए है हजारो बोलिया है यह हमारा रिचनेस है हमारी सम्रुद्धी है हमें अपनी इस सम्रुद्धी पर गर्व होना चाहिए कभी-कभी आपने देखा होगा कोई विदेशी व्यक्ति हमें मिल जाए और उसको पता चलेगा आप इंडिया के हैं आपने देखा होगा कि थोड़ा सा भी वो भारत से परिचित होगा तो आपको नमस्ते करेगा नमस्ते बोलेगा प्रणाउंसेशन में थोड़ा इदर उदर हो सकता है लेकि बोलेगा जैसा ही वो बोलेगा आपके कान सच्चत हो जाते हैं उसको पहले एक राउन में अपनापन महसूस होने लगता है अच्चा ये विदेश व्यक्ती नमस्ते बोलता है मतलब की कॉम्यूनिकेशन की कितनी बड़ी ताकत है इसका ये उदरन है इतने बड़े देश में आप रहते हैं आपने कभी सोचा है कि शौक के नाते जैसे हम कभी सोचते हैं मैं तबला सिखूँ कभी मैं सोचता हूँ मैं फ्लूट सिखूँ मैं सितार सिखूँ पियानो सिखूँ ऐसा मन में करता है और नहीं करता है वो भी एक हमारी अतिरिक विधा डेवलप होती एक नहीं होती है अगर ये होता है तो मन लगा करके अपने अडोस प्रडोस के राज्य की एकाथ दो भाषा सिखने में कह जाता है कोशिश करनी चाहिए और सिर्ब हम भाषा सिखते हैं मतलब बोल चाल के कुछ वाक्य सिख जाते हैं सा नहीं है हम वहां के अनुभवों का नीचोर जो होता है एक-एक भाषा की जब अभिवक्ति होना शुरू होती है ने तो उसके पीछे हजारों साल की एक अभीरत अखन अभिचल एक धारा होती है अनुभव की धारा होती है उतार चड़ाव की धारा होती है संकटों का सामना करते हुए निकली हुई धारा होती है और तब जह करके एक भाशा अभिवक्ति का रूप लेती है हम एक भाशा को जब जानते हैं तब आपको उस हजारों साल पुरानी दुनिया में प्रवेश करने का दुआर खुल जाता है और इसलिए बिना बोज बनाए हमें भाशा सिक्षिंगे मैं कभी भी हमेसे मुझे दुख होता है बहुत दुख होता है हमारे देश में कहीं पर कोई एक अच्छा स्मारक हो पत्थर का बना हुआ और कोई हमें कहे कि यह दौजार साल पुरा ना है तो हमें गर्व होता है कि नहीं होता है कितना बढ़िया चीज दोजार साल पहले थी कितना बढ़िया बनाया है हमारे पुरवजों को कितना ग्यान होगा अब मुझे बताईए दुनिया की सबसे पुरातन भाषा दुनिया की सबसे पुरातन सिर्व हिंदुस्तान की नहीं दुनिया की सबसे पुरातन भाषा जिस देश के पास हो उस देश को गर्व होना चाहिए सीना आप तान करके दुनिया को कहना चेक नहीं कहना चेक विश्वकी सबसे पुरातन भाषा हमारे पाँसे कहना चेक नहीं कहना चेक आपको मालू है हमारी तमिल भाषा यह दुनिया की सबसे पुरानी भाषा है पूरी दुनिया की इतनी बड़ी अमानत इस देश के पास है इतना बड़ा गवरव देश के पास है लिए हम सिना चान करके दुनिया में कहते नहीं है मैं पिछली बार जब यूनों में मेरा भाशन था तो मैंने जान बुझकर कुछ पमिल बाते बताई करके मैं दुनिया को बताना चाहता था मुझे गर्व है कि तमिल भाशा दुनिया के स्ष्ट वासा दुनिया के सबसे पुरानी भाशा की मेरे देश के हमें गर्व करना आ चाहिए अब देखें बड़े आराम से उत्तर भरत का व्यक्ति दौसा खाता है कि नहीं खाता है खाता है कि नहीं खाता है संभाव भी बड़े मेजे से खाता है कि नहीं खाता है तब तो उसको उत्तर दक्षिन कुछ नजब नहीं आता है दक्षिन में जाईए आप तो महां परोड़ा सबजी भी मिल जाती है और बड़े चाव से लोग खाते हैं, गर्ब करते नहीं करते हैं, कोई कोई तनाव नहीं होता है, कोई रुकावट नहीं होती है, जितनी सहस्ता से बाकी जिंदगी आती है, उतनी ही सहस्ता से, और मैं तो चाहूँगा हर किसी ने कोशिश करनी चाहिए, कि अपनी मात्रू भा उस तो sentences आने चाहिए आप देखिए कि आपको आनन्द आएगा जब ऐसे व्यक्ति को मिरोगे और दो बाक्य भी अगर आप उसकी भाषा में बोड़ोगे एक दम अपनापन हो जाएगा और इसलिए भाषा को बोज के रुप में नहीं अब मुझे आद है मैं जब बहुत साल पहली के बार सामाजी काम में लगा था तो मैंने एक बच्ची को और मैंने देखा है कि बच्चों में भाषा को कैच करने की बड़ी गजब की ताकत होती है अड़ आप कर देते हैं बहुत तेजी से तो मैं कभी हमारी हाँ केली को मिल के एक मद्दूर परिवार था एम्दाबाद में तो मैं कभी उनके आप भोजिन के लिए जाता था तो वहाँ एक बच्ची थी तो कई भाषाय बोलती थी क्यों क्यों देख तो वो मद्दूरों की कॉलोनी थी तो कॉस्मो कॉलिटी थी उसकी माताजी केरल से थी पिताजी बेंगाल से थे पूरा कॉस्मो कॉलिटी थी बगल में ये परिवार मराथी था और स्कूल जो होती थी वो गुजराती होती थी बहराम था वो साटार साल की बच्ची बेंगाली मराथी मलियालम हिंदी इतनी तेज गती से बढ़िया मोलती थी और गरवे अकर पाट लोग बैटे हैं इससे बात करनी तो बंगाली में करेगी इससे करेगी तो गुजराती में करेंगी, आट-दस साल की बच्चे थी, यहनु उसकी उसकी प्रतिभाग खिल रही थी, और इसलिए मेरा तो आप से आगर रहेगा, कि हमें अपना, अपनी विरासत पे, और मैंने ति इस बारलाल के लिए से भी कहा था, पंच प्राण की बात, अपनी विरासत पे हमने गर्व होना चाहिए, और हमें गर्व होना चाहिए, कि हमारे पूर्वजों ने ऐसी भाषा हमें दी है, यह हर हिंदुस्तानी को गर्व होना चाहिए, हर भाषा पे गर्व होना चाहिए, बहुत दन्यवाद, माननिय प्रधान मंत्री जी, भुवाश रिक्ता पर आपके मार्ग दर्शन के लिए धन्यवाद Honorable Prime Minister Sir, from the historically acclaimed city of Qatar, Sunanya Tripathi, who is a teacher, requests your directions on an important matter. Ma'am, please ask your question. नमश्कार, माननिय प्रधान मंत्री शिनरेंद्र मोदी जी, मैं सुनेना चिपाथी प्रिष्णमूर्थी वाल स्कूल कटक ओडिसा से हूँ. मेरा प्रशन यह है कि कक्षिया में विद्यार्थियों को रूची पुन पढ़ाई के लिए कैसे आकरशित करें, तथा जीवन का सार्थक मुल्य कैसे सिखाएं. साथ ही, कक्षिया में अनुसाशन के साथ पढ़ाई को रोचे कैसे बनाएं. अन्याबाद। उन्रेट प्रामिनिस्टर साथ, सुननन्याबादी विशेग्डेंस और गाइदेएं नुस्तूदिटिएं इन्टरेग्स अचादेमिक्स। उन्रेट प्रामिनिस्टर साथ. यन्ने सवाल टीचर का था. सईजा ना? देखिये. आजकल अनुभू आता है कि टीचर अपने में खोई रहते हैं अब यह तो मेरे आज़ावा के बोला अपने पकड़ लिया वो एक निश्चीत से लेबस्त बीस मिनिट तीस मिनिट बोलना है आपना कड़कड़ बोल देते हैं और फिर इसमें कोई हिलेगा इदर दर तो देखा होगा आपने मैं तो मेरे अपने बच्पन के अनुभू के बात बता तो आजकान तो टीचर अच्छे होते मेरे जमाने में शायद ऐसा नहीं होगा इसलिए मुझे टीचरों के आलोचना करने का हक नहीं है लेकिन कभी कभी मैं देखा था कि टीचर जो तयारी करके आए है और अगर वो भूल गए तो चाहते नहीं कि बच्चे पकड़ लें उनको उनको बच्चों से छिपाना चाहते हैं तो वो क्या करते हैं एक कार्थ की दरब एए खड़ा हो जाओ क्यों ऐसे बैठाए क्यों ऐसा कर रहा है क्यों धिकना कर रहा है यहने पूरी पांच साथ मिन्ट उसमें लगा देंगे इतने में अगर विशे यहाद आ गया तो गाड़ी वापिस आएगी वरना फिर मारों कोई हस पड़ा उसको पकड़ेंगे क्यों हस ताए पूर कि अज़ा आज यह सही होता है कि नहीं नहीं ऐसा नहीं होता होगा अब तो टीचर बहुत अच्छे होते हैं आपने देखा होगा टीचर भी मुबाइल फोन पर अपना सिलिवस लेके आता है है मुबाइल देख करके पड़ाता है ऐसा करता है ना है और कभी उगली धर उन्हें डब गई तो हाथ से निकल जाता है वह खोटता रहता है क्यों उसने पूरी तरह टेकलोलोजी को सिखा नहीं है जरूरी दो चार चीज़े सिख लिए और इधर उन्हें अड़ गई तो फिर वो डिलीट हो जाता है या खिसक जाता है हाथ नहीं लगता है बड़ा परशान हो जाता है शर्दियों में भी पसे ना सुर जाता है उसको लगता है कि ये बच्चे और उसके कारण जिसकी अपनी कमियां होती है उसका एक सोभाव रहता है दूसरों पर एक्स्ट्रा रॉब जमाना हो ताकि अपनी कमियां बाहर ना आए है मैं समझता हूँ हमारे शिक्षक मित्रों ने विद्यार्थियों के साथ जितना अपनापन बनाएंगे विद्यार्थियों आपके ज्ञान की कसोटी करना नहीं चाहता है यह हमारा ब्रह्म है टीशर के मन में होता है कि विद्यार्थियों आपकों कोई सवाल पूसता है तो आपकी एक्जाम ले रहा है जी नहीं अगर विद्यारती सवाल कुषता है तो इमान के चलिए उसके अंदर जिग्यासा है आप उसकी जिग्यासा को हमेशा प्रमोट कीजिए उसकी जिग्यासा ही उसकी जिग्यासा ही उसकी जिग्यासा ही उसकी जिंदगी की बहुत बड़ी अमानत है किसी भी जिग्यासू को चूप मत कीजिए उसको टोक मत दीजिए उसको सुरिए आराम से सुरिए अगर जवाब नहीं आता है तो आप उसको कहिए देख बेटे तुने बहुत अच्छी बाप कही है और मैं तुम्हें जल्दबाजी में जवाब दूगा तो अन्याय होगा ऐसा करो हम कल बैठते हैं तुम मेरी चेंबर में आ जाना हम बाते करेंगे और मैं भी तुमको समझने की प्रहास करूँगा इविचार तुम्हें कहां से आ जा और मैं भी कोशिश करूँगा इन बिट्विन मैं गर जा करके स्टड़ी करूँगा जरह गूगल पर जाऊँगा इधर उजर जाऊँगा पूछ लूँगा और फिर मैं तयार होकर क्या हूँगा फिर दूसरे दिन मैं उसको पूछूँगा अच्छा भी तुमें ये विचार आया कहां से इतना उत्तम विचार इस उबर में कैसे आया तुमें उसको पुछकार तो फिर कहिए देख सचुच पैसा नहीं है रियालिटी ये है उसको तुरंट स्विकार कर जेगा और आज भी स्टूडन्स अपने टीचर की कही हुई बात को बहुत मुल्यवान समरता है अगर एकार एकार गलत बात बता दी तो उसकी जिन्दगी में वो रिजिस्टर हो जाती है और इसलिए बात बताने से पहले समय लेना बुरा नहीं है हमने बात में भी बताए तो चलता है दूसरा डिसिप्रीन का सवाल है क्लास में कभी कभी टीचर को क्या लगता है अपना रुवाब प्रभाव पैदा करने के लिए जो सबसे दूर्बल स्टूडन्ट होता है उसको पुछे कि बताओ तुम समझे के नहीं समझे तो आब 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 करता रहेगा तू तू में में चलाएगा तो फिर दाट देंगे मैं इतनी महनत कर रहा हूँ इतना पढ़ा रहा हूँ तूंको कुछ समझ नहीं आ रही है अगर मैं टीचर होता तो मैं करता जो बहुत ही अच्छे ब्राइट स्टूडन्ट है उनको कहता अच्छे बताओ भें तुम कैसे समझे इसको बढ़िया समझाएगा तो जो नहीं समझ रहा है वो स्टूडन्ट की भाइसा अच्छी तरह समझेगा तो उसको समझ आ जाएगा और जो अच्छे स्टूडन्ट है उनको मैं प्रतिष्ठा दे रहा हूँ तो अच्छे बनने की कॉंपटिशन शुरू होगी स्वाभावी करेते कॉंपटिशन शुरू होगी दूसरा जो इस प्रकार चे अनुशासन में नहीं है ध्यान के नहीं करता है क्लास में भी कुछ रूज़ और एक्टिविटी करता है टीचर अगर उसको अलग बुलाने अलग बुला करके बात करे प्यार से बात करें देख यार कल कितना बढ़िया भी शेयर अब तुम खेल रहे थे अब चलो आज खेलो मेरे सामने खेलो तुम्हें में बहुत आएगा मैं भी देखूं क्या खेलते थे अच्छा बताओ तुम ये खेलने का काम बाद में करते हैं और तुमने ध्यान दिया होता है फाइदा होता है नहीं होता उससे अगर समवाद करते हैं तो उसको एक अपनापन मैसूस होता वो कभी इन्डिसिप्लिन नहीं करता जी लेकिन उसके इगो को अपने अगर हट किया तो फिर दिमाग फट गएगा कुछ लोग चतुराई भी करते हैं चतुराई भी कभी कभी काम आती है जो सबसे सरारती लड़का होता है उसको मनीटर बना जेते हैं बनाते हैं ने मनीटर बन जाता है तो उसको भी लगता है यार मुझे तो ठोड़ा ठीक से वहवार करना पड़ेगा तो वो फिर खुद को अपने आपको ज़रा ठीक करता है और सब को ठीक रखने के लिए अपने आपको एड़ेस्ट करता है अपनी बुराईयों को कंट्रोल करने कोशिश करता है शिक्षक को प्रिय होने का प्रयास करता है और अल्टीमिल्टी परणामी आता है उसकी जिंदगी बदल जाती है और उसके माध्यम से क्लास्रूम का इंवार्मेंट भी सुधर जाता है तो अनेक तरीके हो सकते हैं लेकिन मैं मानता हूँ कि हमें डंडा लेकर के डिसिप्लीन वाले रास्ते नहीं चुनने चाहिए हमें अपना पन का ही रास्ता चुनना चाहिए अपना रास्ता चुनेंगे तभी लाव दो बहुत बहुत धन्यवाद मानिने प्रिधान मंत्री जी इतनी सरंता एवम गहराई से जीवन मूल्यों की प्रेना पर आपका कोटी-कोटी धन्यवाद मानिने प्रिधान मंत्री जी परीक्षा पर चडचा दोहजार तेस के अंतिम प्रश्न के लिए मैं आमंत्रित कर रही हूँ दिल्ली से श्रीमती सुमन मिश्रा जो की एक अभिभावक है वे सबागार में उपस्थित है और आप से अपनी जिग्यासा का समधान चाहती है माम कृपय अपना प्रश्न पूछिए गूट मॉर्निग ओनेरेबल प्राइम मिनिस्टर मैसल्फ सुमन मिश्रा सर आई सीग यूर अडवाईस और how should a student behave in a society thank you sir धन्यवाद मैम मानिनी प्रिधान मंद्री जी student society में कैसे behave करें यही पुछ रहे हैं आपको मैं समझता हूँ कि इसको थोड़ा अलग दारे में रखना चाहिए हम किस society की बात करते हैं जो हमारा सरकल है वो जिनके बीच हम बैठते उड़ते हैं कभी अच्छी बुरी बातों में टाइम बिताते हैं टेलीफोन पर गंटे बिता जेते हैं अगर उस लिमिटेर वरतुल की बात करते हैं तो आप बच्चे को जैसा कहोगे वैसा यहाँ जूते पहन करके आओ यहाँ जूते निकालो यहाँ इस ढंक से वहवार करो यहाँ उस ढंक से करो ऐसा आप कह सकते हैं लेकिन हकिकत यह है कि उसको एक घर के दाइरे में बंद नहीं रखना है उसको उसको समाज में जितना व्यापक उसका विस्तार हो होने देना चाहिए मैंने तो कभी कहा था शायद परिक्षा पर चर्चा पर ही कहा कहीं और कहा मुझे आप नहीं है मैंने कहा था कि दस्वी बानवी की एक्जाम के बाद कभी बच्चे को पहले अपने स्टेट में उसको कहो कि लोग ये पैसे तुम्हें इतना देते हूं और पांच दिन के लिए तुम इतनी जगा पर घुम करके वापिस आओ और वहाँ के फोटो वहाँ का हिम्मत के साथ आप देखे वो बच्चा बहुत कुछ सिक करके आएगा जीवन को जान करके उसमें विश्वात बढ़ेगा फिर वो आपको ये नहीं चिलाएगा और बारवी का है दुसकों को तुम राज्जी के भाहर जाकर को आओ देखे ये इतने पैसे है ट्रेन में जाना है विदाउट रिजर्विशन जाना है सावान इतना होगा ये तुझे खाना दे दिया है जाओ इतनी चीजे देखकर क्या आओ और आकर के सब को समझाओ आपने सचमुचम अपने बच्चों का ट्राइल लेते रहना चाहिए उनको समाच के भिनभिन बरगों में जाने के लिए प्रेरीद करना चाहिए उसको कभी पूछाना चाहिए कि भी तुमारी स्कूल में इस बच्चे ने इस बार कबड़ी में अच्छा खेला था तो आप ऐसा करना चाहिए, वैसा करना चाहिए, ये करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए, क्रिपा करके उसको बंधनों में मद बांधिये, आप मुझे बताइए, कोई ये फर्मान निकाले, कि अब पतंगों को, पतंगे बोलते हैं, पतंगों को उनिफर्म पहराएंगे, तो क्या होगा, क्या होगा, कोई लोजिक है क्या, हमें बच्चों का विस्तार होने देना चाहिए, उनको नए नए दारिये में ले जाना चाहिए, मिलवाना चाहिए, कभी हमें भी ले जाना चा ताड़ा कि मामा के गर जाना फलानी जगा पर जाना ये क्यों होता था इसका अपना एक आनंद होता है उसके एक सवस्कार होते हैं एक जीवन की रचना बनती है हम अपने दाइरे में बच्चों को बंद मत करें हम जितना ज्यादा उनका दाइरा बढ़ाएंगे हां हमारा ध् झाल झाल